हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? देखिए lucent का सीरीज चल रहा है और पांच वीडियो मैंने अपलोड कर दिया हूँ। ये आज छठा वीडियो है और छठा वीडियो में जो है ना आज जो है हड़प्पा एंड इंडस सिविलाइजेशन करेंगे, ठीक है। तो देखिए बिना किसी देरी किए हुए पहला क्वेश्चन इसमें देखिए क्या कहता है। पहला क्वेश्चन क्या रहा है, the Harappa civilization was discover in the year. तो हड़प्पा सिविलाइजेशन कब डिस्कवर किया गया था? ऑप्शन ए 1901, ऑप्शन बी 1921, ऑप्शन सी 1935 या ऑप्शन डी 1942। तो डेफिनेटली इसका जो आंसर हो जाएगा हो जाएगा बी, ठीक है। 1921 में हुआ था। और देखिए मैं थोड़ा सा आपको थ्योरी बता देता हूँ, पिछले क्लास में बताया था लेकिन आपको रिवीजन करवा दे रहा हूँ, ठीक है ना। कुछ जैसे देखिए यहाँ पे है history को हम लोग तीन पार्ट में डिवाइड किए हैं। कितने पार्ट में डिवाइड किए हैं? History को हम लोग तीन पार्ट में डिवाइड किए हैं, ठीक है। कौन सा? तो pre history, proto history and एक history, ठीक है। History को हम लोग तीन पार्ट में डिवाइड किए हैं। ये सब पिछले क्लास में करवा चुका हूँ, ये जो है ना आज आपका सिर्फ रिवीजन होगा। तो प्री history, ये रहा प्री history हो गया, ये हो गया प्री history, उसके बाद प्रोटो history, उसके बाद history, ठीक है। ये रहा प्रोटो history, इसी को इंडस वैली सिविलाइजेशन बोलते हैं, ठीक है। और फिर, फिर कौन हो गया history. फिर से प्री history को तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं, पैलियोलिथिक, पैलियोलिथिक, मेसोलिथिक, ठीक है, उसके बाद नियोलिथिक, ठीक है। पैलियोलिथिक में क्या डिस्कवर किया गया था? तो इसमें जो है ना फायर का खोज हुआ था, आग। और मेसोलिथिक में जो है डोमेस्टिफिकेशन हो गया था, यानी जानवर का पशुपालन शुरू हो गया था, जैसे कि भेड़, बकरी, ये सब, डॉग, ठीक है, ये सब पशुपालन शुरू हो गया था। और नियोलिथिक में ना एग्रीकल्चर का शुरुआत हो चुका था। और तो एग्रीकल्चर हो रहा था, इसका मतलब वहाँ पे सेटलमेंट हो रहा है। जैसे आप सपोज that तो ये फील्ड है, आप यहाँ पे एग्रीकल्चर कीजिएगा तो ऐसा तो नहीं है कहीं दूर आप रहिएगा, इसी के आसपास रहिएगा ना। तो इसका मतलब ये हो गया था कि नियोलिथिक पीरियड में सेटलमेंट का सेटलमेंट होना शुरू हो गया था। और जब एग्रीकल्चर होगा, खेती गृहस्थी होगा, तो आपको जो है ग्रेन, फूड, अनाज, चावल, गेहूं, धान, धान जो है यहाँ से एक जगह से दूसरे जगह आपको लेके जाना पड़ेगा। उसके लिए आपको चाहिए व्हील। तो व्हील का जो डिस्कवर हुआ था ना वो नियोलिथिक पीरियड में हुआ था, क्योंकि एग्रीकल्चर का भी हो गया था। तो इससे ये मालूम चलता है कि इस समय जो है इम्पोर्ट एक्सपोर्ट भी ये लोग करते थे, यानी ये लोग इतना, इतना जो है ज़्यादा उपज करते थे कि खाने के बाद इन लोगों के पास ग्रेन, फूड ग्रेन बच भी ज़्यादा था और ये लोग एक्सपोर्ट भी करते थे कहीं दूसरे जगह, इम्पोर्ट एक्सपोर्ट, ठीक है। देखिए प्री history को तीन पार्ट में डिवाइड किए हैं, पैलियोलिथिक, मेसोलिथिक, नियोलिथिक। फिर पैलियोलिथिक को अगेन तीन पार्ट में डिवाइड किए हैं, तो लोअर पैलियोलिथिक, मिडिल पैलियोलिथिक और अपर पैलियोलिथिक। तो देखिए लिथिक का मतलब होता है ना, लिथिक का मतलब होता है स्टोन, ठीक है, लिथिक का मतलब होता है क्या होता है? स्टोन। तो पहले जो डिवीजन हुआ कि पैलियो, पैलियो में लोअर मिडिल अपर में, तो सबसे पहले जो है ना बहुत बड़ा पत्थर यूज़ करते थे, स्टोन सबसे बड़ा पत्थर यूज़ करते थे। उसके बाद थोड़ा सा पत्थर में थोड़ा आकार चेंज हुआ, थोड़ा सा नोकीला बना, और न्योलिथिक में उससे ज़्यादा नोकी, नोकीला बना, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखिएगा, इस पर डिवीज़न हुआ है। और प्रोटो History की बात करें तो इसको ही इंडस वैली सिविलाइजेशन बोलते हैं, या हड़प्पा भी सिविलाइजेशन भी इसी को बोलते हैं। हड़प्पा सिविलाइजेशन इसको क्यों बोलते हैं? क्योंकि सबसे पहले जो खुदाई हुआ था ना, वो खुदाई हुआ था हड़प्पा के आसपास, इसलिए इसका नाम हो गया हड़प्पा सिविलाइजेशन, ठीक है। और इसी को ब्रॉन्ज एज भी बोलते हैं, क्योंकि सबसे पहले जो मेटल हम लोग यूज़ किए थे वो थे कॉपर। और कॉपर कहाँ से हम लोग लेते थे? तो कॉपर के लिए एक और होता है जिसका नाम है चैल्कोलिथ। आपने पढ़ा भी होगा साइंस में, चैल्कोलिथ, ठीक है। देखिए कॉपर का एक और होता है, इसमें से हम चैल्कोलिथ होता है, इसमें से हम लोग कॉपर निकालते हैं। ठीक इसी तरह, इसी तरह आयरन का होता है। आयरन का और क्या होता है? हेमाटाइट, मैग्नेटाइट, ठीक है। और यहाँ से हम लोग क्या निकालते हैं? तो यहाँ से हम लोग आयरन निकालते हैं, आयरन, ठीक है। तो ये आपको इतना ही ध्यान रखना, ये सब बहुत बेसिक है। और History को फिर तीन चार पार्ट में डिवाइड किया गया है। तो पहला ancient, medieval, modern and world. ये बहुत बेसिक क्वेश्चन है, ये आपको याद रखना। ये देखिए बुक में जो है ना स्टेटमेंट के रूप में दिया गया है, लेकिन आपको पढ़ने में थोड़ा सा इरिटेशन, अगर आप फर्स्ट टाइम पढ़ें तो थोड़ा सा बोरिंग लगेगा। मैं उसी को पूरा जो है ना एक समरी के रूप में आपको बता दिया हूँ। और इससे क्वेश्चन पूछा गया है कि प्रोटो History का क्वेश्चन, प्रोटो History को क्या बोलते हैं? प्रोटो History को इंडस वैली सिविलाइजेशन बोलते हैं, हड़प्पा सिविलाइजेशन भी बोलते हैं और ब्रोंज एज भी बोलते हैं। ये सब किसको बोलते हैं? प्रोटो History को बोलते हैं। और ये भी पूछा गया कि फायर कब डिस्कवर किया गया, तो पैलियोलिथिक में दिया, डिस्कवर किया गया। डोमेस्टिफिकेशन जो है पशुपालन कब शुरू किया गया, तो ये था मेसोलिथिक में। और एग्रीकल्चर का कब किया गया था, तो ये था न्यूलिथिक में। तो ये सब याद रखिएगा, सब अपने आप में एक क्वेश्चन है। आप पी वाई क्यू क्वेश्चन कीजिएगा ना, इसमें भी मैं क्वेश्चन अभी कराऊंगा, ठीक है। तो आप ये याद रखिएगा। हालांकि मैं, और ये आपके लिए रिवीजन है, मैं प्रीवियस वीडियो में जो है ना ये सब ऑलरेडी करवा चुका हूँ। कुछ थोड़ा सा और आपको रिवीजन करवा देता हूँ। जैसे कि यहाँ पे देखिए, मैं यहाँ पे चार्ट बनाया हूँ कि सबसे पहले कौन क्या आया, तो स्टोन एज आया, ठीक है। उसके बाद इंडस वैली सिविलाइजेशन, ठीक है। स्टोन एज के बाद ये जो है अभी जो चार्ट आपको दिखाए ना हम, ये इसको स्टोन एज भी बोल सकते हैं, ठीक है ना। ये सब स्टोन एज आया, उसके बाद इंडस वैली सिविलाइजेशन आया, उसके बाद वैदिक, वैदिक एज आया, वैदिक, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, चार वेद होता है ना। ऋग्वेद में क्या है, रिचुअल एंड रिलीजन प्रैक्टिस है, क्या उसमें जो है आप किस तरह से पूजा पाठ करना है वो सब उस ऋग्वेद में दिया गया है। और यजुर्वेद में क्या दिया है? तो यज्ञ के बारे में दिया गया है, ठीक है। तो हम आगे पढ़ेंगे, अभी अभी मैं सिर्फ आपको इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ। और वैदिक के बाद क्या आया? तो लेटर वैदिक पेज आया। लेटर वैदिक के बाद महाजनपद। महाजनपद में कितना जनपद थे? तो सोलह महाजनपद थे टोटल। जैसे कि अभी इंडिया की हम बात करें तो इंडिया में कितना स्टेट है? तो सोलह, सॉरी ट्वेंटी एट स्टेट है। इंडिया की अगर हम अभी बात करें ना तो ट्वेंटी एट स्टेट है प्लस एट यूनियन टेरिटरी है, ठीक है। तो उसी तरह पहले यानी बहुत पहले महाजनपद के समय में ना सोलह महाजनपद थे। जैसे कि अभी अट्ठाईस है ना, तो उस समय सोलह ही थे। और है तो एक बुद्धिस्ट का टेक्स्ट है जिसका नाम है अंगुत्तर निकाय, ठीक है, अंगुत्तर निकाय। तो इससे आप याद रखिएगा, मैं आपको अंगूर देखे ना, अंगूर, अंगूर कैसे रहता है? ऐसा रहता है अंगूर। तो आप इससे याद रखिएगा ये सब जो सोलह महाजनपद है ना वो सब अंगूर में बंद है। तो इससे आप याद कर सकते हैं कि अंगुत्तर निकाय में ये सब लिखा गया है सोलह महाजनपद के बारे में। और इसी समय जो है ना बुद्धिज़्म और जैनिज्म जो फेमस होते हैं, ठीक है। देखिए दोस्तों, इसमें जो है ना ऐसा मत सोचिए कि उस समय जो है सिर्फ बुद्धिज़्म और जैनी-, जैनिज्म ही चल रहा था। उस समय बहुत सा ऐसे जो है कल्चर चला था। और एक आजीविका के बारे में सुने होंगे, ठीक है, आजीविका, आजीविका कौन अपनाता है? तो ये अशोका का जो फादर होता है ना बिंदुसार, वो अपनाता है आजीविका सेक्ट। तो बहुत सारे रिलीजन थे, लेकिन सबसे ज़्यादा जो फेमस हुए हैं वो तो है बुद्धिज़्म एंड जैनिज़्म, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा हुआ कि किसी उस समय जो है महाजनपद के समय बुद्धिज़्म और जैनिज़्म ही थे, तो नहीं, बिल्कुल गलत है। उसमें बहुत सारे ऐसे रिलीजन नए नए आ रहे थे, लेकिन वो लोग फेमस नहीं हुए थे। क्यों? क्योंकि उनका रूल रेगुलेशन बहुत कठोर था, इसलिए फेमस नहीं था। हालांकि जैनिज़्म का भी रूल रेगुलेशन कठोर था, लेकिन कुछ हद तक इसका फॉलो कर सकते थे। और बुद्धिज़्म का तो बहुत सिंपल था, आप शादीशुदा होकर भी ये जो है आप बुद्धिज़्म को फॉलो कर सकते थे। तो ये है महाजनपद में सबसे पहले हरेक वंश आया था, उसके बाद नाग वंश आया था, उसके बाद नंद वंश आया था, उसके बाद मौर्य वंश आया था, उसके बाद शुंग डायनेस्टी आया था। हर एक वंश का कौन था? तो बिंबिसार, ठीक है, फाउंडर। हर एक वर्ग का, हर एक वंश का, हर एक डायनेस्टी का फाउंडर कौन था? बिंबिसार। नाग वंश का तो शिशु नाग। ये सब अपने नाम पे ही रखा गया है डायनेस्टी, है ना। नंद वंश का महापद्मनंद, ठीक है ना। और मौर्य वंश का तो आपको पता ही होगा चंद्रगुप्त मौर्य, क्योंकि ये बहुत बेसिक सवाल है। और बाकी ये महाजनपद हो गया, उसके बाद मौर्य वंश आया, उसके बाद पोस्ट मौर्य वंश आया, उसके बाद प्री गुप्ता एज। तो प्री गुप्ता एज में जो है ना फॉरेनर आक्रमण होता है। फॉरेनर का मतलब जैसे कि इंडिया से बाहर के लोग जो है आक्रमण, जैसे अफगानिस्तान के, ग्रीस के, ठीक है, मैसेडोनिया से। अलेक्जेंडर कहाँ से आया था? तो मैसेडोनियन से आया था, मैसेडोनिया। तो ये सब I S P के हैं। I S P के एक शॉर्ट फॉर्म में आपके हैं। आई से क्या होता है? तो आई से होता है इंडो ग्रीक, ठीक है, इंडो ग्रीक बोलते हैं I S P के।
एस से क्या होता था? स्काइथियन, स्काइथियन, पी से पार्थियन और के से कुषाण, ठीक है। तो ये आप याद रखिएगा क्योंकि ये सब क्रोनोलॉजी है। इसके बाद ये है इंडो ग्रीक के बाद स्काइथियन आया, स्काइथियन के बाद पार्थियन आया, पार्थियन के बाद कुषाण आया। और सिंथिया जो है ना, सिंधिया, ये जो है इसी में से एक रुद्र दामन करके राजा था जो काफ़ी फेमस और शक्तिशाली राजा था। और कुषाण में भी सबसे फेमस कौन था? तो कनिष्क, वही कनिष्क जिसके समय में चौथा बुद्ध संघ, संघ होता है, ठीक है, बुद्ध समिति होता है। तो ये आप याद रखिएगा। तो हम चलिए हम अपने आते हैं पहले वापस क्वेश्चन पे हम आते हैं, थोड़ा सा हम आपको एक्स्ट्रा बता दिए तो आप याद रखिएगा क्योंकि ये सब क्रोनोलॉजी है और ये सब बहुत बेसिक क्वेश्चन है। तो मैं आपको थोड़ा सा एक रिवीजन भी हो गया। तो चलिए हम इसको जूम करते हैं और आज का आपको क्वेश्चन दिखाते हैं, ठीक है। हड़प्पा सिविलाइजेशन, तो हड़प्पा सिविलाइजेशन खोज कब हुआ था? तो 1921 यानी 1921 में हुआ था। वही अगर हम बात करें, चलिए आप उसमें थोड़ा सा और इसमें कुछ बताना आपको रह गया है, ठीक है ना, मैं बता ही देता हूँ ताकि आपको एक जगह सब मिल जाए और आपके रिवीजन के लिए आसानी होगा। मैं इसलिए आपको बार बार बना के दिखा रहा हूँ ताकि आपके माइंड में बैठ जाए। तो हड़प्पा जो है ना, हड़प्पा, हड़प्पा खोज कब हुआ था? हड़प्पा खोज हुआ था 1921 में, ठीक है। ये किसके द्वारा किया गया था? तो ये किया था दयाराम सहनी के द्वारा, दया राम सहनी, ठीक है। और मोहनजोदारो, मोहनजोदारो की खोज कब हुआ था? ये हुआ था जस्ट एक, एक साल बाद इसके 1922 में, ठीक है ना, 1922 में हुआ था। और इसका खोज किया कौन किया था? तो राखल दास बनर्जी, ठीक है, किसने किया था? तो राखल दास बनर्जी। हड़प्पा खोज 1921 में, मोहनजोदारो खोज 1922 में। हड़प्पा खोज किसने किया था? दयाराम सहनी के, के द्वारा। और मोहनजोदारो का किसने खोज किया था? तो राखल दास बनर्जी के द्वारा। वही अगर रिवर का पूछ देगा कि हड़प्पा किस रिवर किनारे है, तो ये जो है ना लेफ्ट बैंक ऑफ जो है रवि रिवर, कौन सा रिवर? रावी रिवर, रवि के लेफ्ट में है, ठीक है। और मोहनजोदारो की बात करें तो ये right of, right of Indus river, Indus, ठीक है, राइट ऑफ इंडस रिवर, ठीक है। तो ये आप याद रखिएगा। उसके बाद एक और है लोथल। लोथल कहाँ है दोस्तों? तो ये है गुजरात में। लोथल कहाँ है? गुजरात में। लोथल का खोज किसके द्वारा किया गया था? तो एस एन राव के द्वारा, एस आर राव के द्वारा, ठीक है। वाव नहीं, Rao. <laughs> So beautiful so elegant just wow, वो वाला वाव नहीं है, ये है राव, एस एस आर राव, ठीक है। लोथल कहाँ है? गुजरात में। और एस एस आर राव के द्वारा किया गया था। और कब? 1954, ठीक है, इसका ये खोजा गया था। और एक और हो गया चांदोदरो, चांद हुदरो, ठीक है, चांद हुदरो का खोज कब हुआ था, किसके द्वारा किया गया था? तो ये किया गया था एन जी मजमूदार के द्वारा, ठीक है, एन जी मजमूदार, एन जी मजमूदार। और ये कब किया गया था? ये किया गया था 1931 में। ये आप याद रखिएगा, बहुत सारी सब रिवीजन करने के लिए हम्म, आप इसको चार्ट को देख सकते हैं, ठीक है। तो हम अपना आते हैं वापस क्वेश्चन पे, ठीक है ना। तो बेसिकली नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। देखिए दोस्तों, मैंने बहुत सा अभी घटना चक्र सीरीज भी करा रहा हूँ, घटना चक्र History का, ज्योग्राफी, साइंस, तो आप वहाँ देख सकते हैं, जाके प्लेलिस्ट आप चेक कर सकते हैं, उसमें बहुत समय को वीडियो करा चुका हूँ, ठीक है। तो सेकंड क्वेश्चन देखिए, Lothal is a site where dockyard of the which of the following civilization were found. तो लोथल एक डॉकयार्ड था, यानी डॉकयार्ड का मतलब हो गया जैसे कि कोई शिप आना जाना, इंपोर्ट एक्सपोर्ट। जैसे शिप, अ, गुजरात में है, लोथल कहाँ है? लोथल है गुजरात में, ठीक है। तो यहाँ पे जो है ना कोई सामान बाहर से आता था तो यहाँ पे, अ, यहाँ पे निकलता था, और अगर इंडिया से बाहर सामान जाना, जाना होता था तो यहाँ पे लोड होता था, ठीक है। तो यहाँ पे यही पूछा है, तो इसमें पूछा है ना कि किन कौन, अ, किससे रिलेटेड है, कहाँ ये पाया गया है Lothal. Option A Indus valley, option B Mesopotamia, option C Egyptian या ऑप्शन डी पार्शियन। तो इंडस वैली सिविलाइजेशन ये आपको बताना है। तो देखिए इजिप्टियन कहाँ था? इजिप्टियन तो उधर है अफ्रीका में, दिखा दें आपको मैप में इजिप्टियन कहाँ है, ये रहा इजिप्ट। यहाँ पे थोड़ा जूम करके मैं दिखाते हैं, ये रहा इजिप्ट, ये क्या है, इजिप्ट है, ठीक है। तो इजिप्टियन सिविलाइजेशन होगा नहीं, ये तो लोथल इंडिया में था, तो इसका आंसर हो जाएगा सेकंड का हो जाएगा ए, ठीक है। इंडस वैली सिविलाइजेशन में ही लोथल था। थर्ड नंबर क्वेश्चन देखिए, the people of Indus valley civilization usually build their house of, तो उनका जो है ना हाउस किससे बना होता था? तो ऑप्शन ए पक्का bricks, option B stone, option C wood या option D all of these. ये ऑप्शन पूछ रहा है कि किससे बना होता था। तो देखिए उस समय जो इंडस वैली सिविलाइजेशन था इतना एडवांस था कि उन लोगों को नॉलेज था कि बर्न ब्रिक के बारे में, क्योंकि कच्चा ब्रिक जो है, कच्चा ब्रिक का मतलब मड का जो ब्रिक बना रहता है उसका लाइफ ज़्यादा नहीं होता है। क्यों लाइफ ज़्यादा नहीं होता है? क्योंकि धूप, एयर पॉल्यूशन के चलते उसका लाइफ डिक्रीज हो जाता है और बहुत जल्दी ही घुल जाता है। लेकिन जब ये यही ईंट को भट्टी में पका दीजिएगा तो इसका लाइफ जो है ना 10 गुना, 20 गुना, 100 गुना ऐसे इसका लाइफ बढ़ जाता है। तो इसका मालूम ये लोग इतना एडवांस है कि इनको नॉलेज था कि ईंट को जो है पका के हम लोग यूज़ करेंगे तो ज़्यादा ज़्यादा उसका लाइफ साइकिल बढ़ेगा, ठीक है। तो ये पूछ रहा है कि इसमें कौन सा हम लोग यूज़ करते थे, उस समय यूज करते थे इंडस वैली सिविलाइजेशन को। इंडस वैली सिविलाइजेशन के जो लोग थे वो लोग किसका यूज करते थे घर बनाने में, तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा पक्का ब्रिक्स, ठीक है। इसका यूज़ करते हैं पक्का ब्रिक का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Four number question, the Indus valley people trade with, तो इंडस वैली पीपल जो है किससे ट्रेड करते थे, कहाँ से, तो मतलब किससे करते थे, तो option A Chinese, option B Mesopotamia, option C Parthian या ऑप्शन डी रोमन, ठीक है। तो थर्ड का आंसर आप लोग बताइए अगर आपको पता है तो, फिर फोर्थ का आंसर बताइए आप लोग पता है तो। तो डेफिनेटली कहाँ करते थे, ये करते थे मेसोपोटामियन से, ठीक है। इसका जो आंसर फोर का आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी। और मेसोपोटामिया कहाँ है बताइए, मेसोपोटामिया कहाँ है, अगर आपको आता है तो ज़रूर बताइएगा, ठीक है। तो ये कई कंट्री का पार्ट है, पर इराक जो है ना, इराक ईरान जो है ना, ये सब इजिप्ट मेसोपोटामियन का जो है सिविलाइजेशन में आता था। ऐसा तो था नहीं कि सिर्फ इंडिया में इंडस वैली सिविलाइजेशन चल रहा है। जैसे कि आप अगर एग्जांपल लीजिएगा, अगर आप I S I P S का तैयारी कर रहे हैं, स्टेट पी सी एस का तैयारी कर रहे हैं, तो ऐसा तो है नहीं कि आप अगर बिहार से तो बिहार में ही I S I P S का तैयारी हो रहा है, दिल्ली में भी कर रहे हैं, यूपी में भी कर रहे हैं, महाराष्ट्र में भी कर रहे हैं। ठीक उसी तरह उस समय इंडस वैली सिविलाइजेशन इंडिया में भी था, उसी तरह मेसोपोटामिया जो था ना वो था इराक ईरान में। और अभी हमने पढ़ा इजिप्टियन सिविलाइजेशन, तो इजिप्टियन सिविलाइजेशन कहाँ था, वो था साउथ अफ्रीका कॉन्टिनेंट में। और अगर आप ये एक मुस्लिम धर्म में एक मिथ है, मिथ नहीं मतलब रियल ही है कि उस समय जो है ना फिरौन राजा करके रहता था, बहुत जालिम और जुल्म करता था लोगों पे। तो ये उन लोग के मुस्लिम धर्म के, मुस्लिम धर्म के जो किताब है ना उसमें ये लिखा गया, लिखा गया है, ठीक है। तो देखिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। फाइव का तो आंसर हो जाएगा बी, फोर का आंसर हो जाएगा बी। फाइव नंबर क्वेश्चन देखिए, Indus valley civilization was a non Aryan because, Indus valley civilization को नॉन आर्यन क्यों कहते हैं? Option A it was urban, option B it has a pictorial graphic, pictorial graphic script, option C it has agriculture economy, option D it extended up to the Narmada valley. तो इसको इंडस वैली सिविलाइजेशन को नर नॉन आर्यन इसलिए कहते थे कि लोग इतने एडवांस थे कि उस समय जो है लोग अर्बन, मतलब इनका जो है ना सेटलमेंट अर्बन की तरह था, ठीक है, तो इसलिए इनको नॉन आर्यन बोलते थे। और नॉन आर्यन का जो है और आर्यन का जो है ना, जस्ट अ मिनट मेरे को मार्को चेंज करने दीजिए। यही आर्यन जो थे ना, आर्यन वो लोग कैसे थे, तो वो लोग रूलर थे, ठीक है। वो लोग कैसे थे, तो वो लोग रूलर थे।
आर्यन जो थे ना वो तो कैसे, वो लोग थे रूरल यानी ग्रामीण, ग्रामीण क्षेत्र में रहते थे। तो इंडस वैली सिविलाइजेशन कैसे थे, अर्बन थे, बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। और आर्यन कैसे थे, तो वो थे रूरल थे। तो फाइव का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए। सिक्स नंबर क्वेश्चन देखिए, सिक्स नंबर क्वेश्चन क्या रहा है, which of the following statement regarding the Indus valley civilization are correct expect, correct except, यानी इंडस वैली का जो स्टेटमेंट दिया गया है वो कौन सा सब सही है लेकिन एक को छोड़ के, यानी इसमें गलत पूछ रहा है कौन सा गलत है। Option A Indus valley civilization was advance advance urban civilization, तो बिल्कुल ये सही है। Iron was known to the people, ये आपको बताने कि कौन सा सही, कौन सा सही नहीं है। It is difficult to say which race the people belong, और option D people knew nothing about the agriculture. तो बताइए सिक्स का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा, वो हो जाएगा डी, ठीक है। एग्रीकल्चर के बारे में मालूम था उन लोगों को, वो लोग एग्रीकल्चर किए थे भाई, क्योंकि एविडेंस मिलता है, साच हल भी मिला है और जोता हुआ टेराकोटा मिला है। टेराकोटा का मतलब हो गया ना, कोई मिट्टी का बना हुआ कोई ऑब्जेक्ट है, उसी को जब ईंट में प-, आग में पका दीजिएगा ना, उसी को टेराकोटा बोलते हैं। छोटा छोटा मूर्ति बना गया है उसी को टेराकोटा बोलते हैं। तो आयरन, आयरन के बारे में नहीं जानते थे तो ये सही है। और उन लोग के समय रेस जो है उस समय जो भेदभाव नहीं होता था, तो ये कैसे मालूम, क्योंकि कोई भी मंदिर मस्जिद नहीं मिला था, तो इससे मालूम चल जाता था कि वो लोग जो है सेकुलर थे, सभी धर्म को मानते थे। तो सिक्स का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा, इसमें पूछा कौन सा गलत है तो वो हो जाएगा seven, eight number, seven number, six का हो जाएगा डी। सेवन नंबर क्वेश्चन देखिए, तो लोकल नेम ऑफ मोहनजोदारो, तो मोहनजोदारो का नाम क्या है, लोकल नेम, इसका नाम कैसे पड़ा, तो मोहनजोदारो का जो नाम होता है ना उसका मतलब होता है माउंड ऑफ डेड। क्या होता है, माउंड ऑफ डेड, यानी मृतकों का टीला, ठीक है। यानी बहुत सारे यहाँ पे डेड बॉडी एक साथ, एक साथ दफनाया हुआ मिला है, ठीक है ना। तो option A mound of living, option B mound of great, option C mound of dead, या option D mound of surveyor survivor. तो सेवन का जो आंसर हो जाएगा हो जाएगा D, C C C C mound of dead, ठीक है। एट नंबर क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे अगर हम वही राखी गढ़ी, राखी गढ़ी है और है काली बैगन, तो काली बैगन का भी नाम इस तरह से कुछ पड़ा है, काली बैगन, ठीक है। काली मतलब क्या होता है, ब्लैक, और बैगन मैंने क्या होता है, बैगन मतलब चूड़ी, ठीक है। तो काली चूड़ी मिला है ना, इसलिए कहाँ, ये कहाँ है, तो राजस्थान में, तो काली चूड़ी मिला है ना, इसलिए इसका नाम हो गया काली बैगन, ठीक है। हम एट नंबर क्वेश्चन पे आते हैं, Indus valley civilization specialize in, तो इंडस वैली सिविलाइजेशन में स्पेशलाइज क्या था, तो town planning, option B architecture, option C craftsmanship, या option D all of these. तो एट का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कौन सा, तो टाउन प्लानिंग बहुत इन लोगों का ज़बरदस्त था। और जो घर था ये और जो रास्ता, जो रोड था ना वो 90 डिग्री पे एक दूसरे पे कट करता था, ठीक है। और ये लोग नाली भी बहुत अच्छे तरह से अंडरग्राउंड रहता था, ठीक है। तो एट का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए। नाइन नंबर क्वेश्चन देखिए, Famous figure of dancing girl found in the excavation of Mohenjodaro was made up of. तो मोहनजोदारो में जो है ना एक डांसिंग करते हुए गर्ल्स का मूर्ति मिला है, नृत्य, नृत्य, ठीक है ना, हिंदी में क्या बोलते हैं डांसिंग को, नृत्य। डांसिंग करते हुए गर्ल मिली है, वो किसका बना हुआ है? Option A terracotta, option B red limestone, option C bronze या ऑप्शन डी स्टीटाइट। तो नाइन का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा किस, सॉरी, तो वो मिला किसका, ब्रॉन्ज का मिला है। तो इससे ये मालूम चलता है ना कि वो लोग को मेटालर्जी के बारे में मालूम था, ठीक है, वो लोग को मेटालर्जी के बारे में मालूम था, ठीक है। टेन नंबर क्वेश्चन देखिए, which of the following animal was not, not known to the Indus Valley civilization. Which of the following animal was not known to Indus Valley civilization. तो इंडस वैली सिविलाइजेशन में ना कौन सा एनिमल के बारे में जानकारी नहीं था? Option A bull, option B horse, option C elephant या ऑप्शन डी जिराफ। तो टेन का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा जिराफ, ठीक है। कौन सा नहीं था तो हो जाएगा डी, जिराफ नहीं था और काउ भी नहीं था, काउ का भी नहीं मिला था, ठीक है। काउ का प्रचलन कब चलता है तो वैदिक टाइम में, वैदिक के टाइम में अगर काउ को आप हत्या कर देना तो आपको फांसी का सज़ा मिलता। इलेवन नंबर क्वेश्चन देखिए, which of the following remain excavated in Indus Valley which one indicate the commercial and economical development. देखिए इंडस वैली सिविलाइजेशन में क्या मिला है जिससे ये देखा जाता है कि इकोनॉमिकल डेवलपमेंट हुआ था। तो option A pottery, option B seal, option C boat या ऑप्शन डी हाउस। तो इलेवन का जो आंसर हो जाएगा ना वो हो जाएगा सील, ठीक है। तो अभी कैसे मालूम चला, तो मेसोपोटामिया का सील जो है ना इंडिया में मिलता है और इंडिया का जो सील है ना वो मेसोपोटामिया में मिलता है। तो इसका तो यही मतलब होगा कि यहाँ से कुछ लोग वहाँ जाते थे या वहाँ से कुछ लोग यहाँ आते थे, तभी तो यहाँ का सील वहाँ मिला है। इंडिया का सील मिला है मेसोपोटामिया में और मेसोपोटामिया का सील मिला है इंडिया में। इससे ये मालूम चलता है कि वो लोग इम्पोर्ट एक्सपोर्ट का काम करते थे, ठीक है। इससे अंदाज़ा यही लगा सकते हैं। ट्वेल्व में क्वेश्चन देखिए, the earliest city discover in India was, तो सबसे अर्लीस्ट सिटी कौन है जो डिस्कवर किया गया? तो option A Harappa, option B Rangpur, option C Mohenjodaro या ऑप्शन डी सिंध। तो ट्वेल्व का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हड़प्पा, ठीक है। ये मैंने चार्ट में भी आपको बताया, देखिए मैं चार्ट आपको दिखाई देता हूँ। ये कहाँ गया चार्ट भाई, ये रहा, यहाँ पे हड़प्पा लिखा हुआ है। ये हड़प्पा वो बताया हुआ था कि प्रोटो हिस्ट्री को ही इंडस वैली सिविलाइजेशन बोलते हैं, इसी को हड़प्पा बोलते हैं, ठीक है।
हड़प्पा सिविलाइजेशन क्यों बोलते हैं कि सबसे पहले जो खुदाई हुआ था ना वो इसी के आसपास हुआ था हड़प्पा में, तो इसके लिए इसका नाम पड़ गया हड़प्पा सिविलाइजेशन, ठीक है ना। ये आप याद रखिएगा। और ये चार्ट जो मैंने बनाया है बहुत काम की चीज़ है, जो आप एक पेज में एक चैप्टर में पढ़िएगा ना वो आप पाँच मिनट, मिनट में रिवाइज कर लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, थर्टीन नंबर क्वेश्चन देखिए, which of the following Indus valley civilization site give the evidence of dockyard. वही डॉकयार्ड मतलब पोर्ट। तो अभी मैंने ऊपर में आपको बताया भी था कि गुजरात में एक पोर्ट था लोथल, तो लोथल में कहीं से भी कुछ आता था ना, एक स्टेशन था, सामान बाहर से आता था और वहाँ पे उतरता था, या इंडिया से कहीं सामान हमको बाहर भेजना है तो वहाँ पे लोड होता था। तो ये जो है लोथल, लोथल, ठीक है। तो option A Harappa, option B Rakhigarhi, option C Mohenjodaro या ऑप्शन डी लोथल। तो ये हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा लोथल। लोथल कहाँ है भाई? ये है गुजरात में, ठीक है। कहाँ है लोथल? तो गुजरात में। मोहनजोदारो कहाँ है? ये हो जाएगा सिंध। और हड़प्पा कहाँ है? तो पंजाब, ठीक है, अब याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए फोर नंबर क्वेश्चन देखिए, which one of the following statement regarding the Harappa civilization is correct. तो हड़प्पा सिविलाइजेशन के बारे में दिया गया स्टेटमेंट वो कौन सा सही है? Option A the standard Harappa seal were made of clay, आपको बताना है कौन सा सही है, ठीक है। Option B inhabitants of Harappa had neither knowledge of copper and bronze, तो बिल्कुल ये गलत है, क्योंकि डांस करते हुए एक नृत्य करते हुए एक लड़की मिली है डांसिंग गर्ल, वो बना हुआ था क्या था, तो ब्रॉन्ज का बना हुआ था। इससे मालूम चलता है कि वो लोग कॉपर ब्रॉन्ज के बारे में जानते थे। और ऑप्शन ए देख लीजिए, stand standard Harappa seal were made of clay, यानी मिट्टी का बनता था, तो नहीं, बिल्कुल नहीं, मेटल का बनता था। ऑप्शन सी देखिए, Harappa civilization was rural based, तो नहीं, अर्बन बेस्ड था। क्या था, रूरल के जब पे अगर यहाँ पे अर्बन कर देता ना तो ये स्टेटमेंट सही हो जाता, ठीक है। और टेन नंबर डी नंबर क्वेश्चन देखिए, the inhabitants of Harappa grew and use cotton, तो बिल्कुल उसमें जो है ना कॉटन का डिस्कवरी हो चुका था, वो लोग कॉटन को ग्रो करते थे और यूज़ भी करते थे। तो फोर्टीन का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन देखिए, an advance water management system of Harappan time have been unearthed at, ठीक है। तो हड़प्पा टाइम में जो है ना कहाँ पे जो है ना वाटर मैनेजमेंट बहुत एडवांस था। मैंने आपको बताया ना कि जैसे कि ये, ये नाली है ना, तो यहाँ पे एक बड़ा ऐसा, जैसे कि आप घड़ा देखो ना, घड़ा, तो यहाँ पे एक बड़ा ऐसा घड़ा रहता, इसमें स्मॉल स्मॉल होल रहता था ताकि पानी तो निकल जाए, लेकिन जो इसमें कचरा हो, जो जैसे झाड़ हो गया, प्लास्टिक, उस समय का प्लास्टिक नहीं था, मैं एग्जाम्पल के लिए आपको बता रहा हूँ, अगर प्लास्टिक होता तो ये सब यहाँ से फिर ये ओपन करके इसको निकाल लेते थे। तो ये इससे ये मालूम चलता है कि उस समय काफ़ी ज़्यादा एडवांस था, ठीक है। तो ये अब तो पूछ रहा है कि कहाँ पे, कहाँ पे ये मिला है, किस जगह मिला है? Option A Dholavira, option B Alamgirpur, option C Kalibangan या ऑप्शन डी लोथल। ठीक है, तो फिफ्टीन का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा, बताइए कमेंट करके बताइए, तो हो जाएगा धोलावीरा। ठीक है, फिफ्टीन का आंसर हो जाएगा धोलावीरा। ठीक है दोस्तों, धोलावीरा कहाँ है बताइए? तो यह है गुजरात में। कालीबंगन राजस्थान में, आलमगीरपुर यूपी में, लोथल तो गुजरात में। तो बिल्कुल ही आप याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन देखिए, from which one of the following place remain of the well have been found in the house belonging to development of the stage of Indus valley civilization. ये पूछ रहा है कहाँ पे कुआँ मिला, वेल, रिमेन्स ऑफ वेल मिला है। तो पहले क्या था ना कि हर घर में ना एक वेल रहता था, समझिए उस समय एडवांस, इसलिए इसको बोला जाता है कि बहुत ज़्यादा एडवांस था। अगर ये सिविलाइजेशन अभी ज़िंदा रहता ना तो हम लोग अमेरिका से भी आगे रहते हैं। Option A Harappa, option B Kalibangan, option C Mohenjodaro या ऑप्शन डी लोथल। तो सिक्सटीन का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी। ठीक है, मोहनजोदारो मिला है, वेल मिला है, हर एक घर में वेल मिला है। ठीक है, ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन देखिए, सोलह नंबर फिर से समझा दें, from which one of the following place remains of well have been found in house, यानी इस साइट पे जो है ना घर में कुआँ मिला है, ये था मोहनजोदारो। ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन देखिए ना, the archaeological find from Alamgirpur in Ghaziabad district reflect the, तो आर्कियोलॉजिकल जो है कुछ मिला है वहाँ पे आलमगीरपुर से, ठीक है, आलमगीरपुर इन गाजियाबाद, ठीक है, आलमगीरपुर कहाँ है तो यूपी में है, तो वो क्या दिखाता है, तो option A Harappa culture, option B Vedic culture, option C Maurya culture या option D Gupta period culture. तो ऑब्वियसली आपको ये पता ही होगा, ठीक है ना, वैदिक कल्चर तो बाद में आया, ठीक है ना, गुप्ता पीरियड भी बाद में आया, मौर्य कल्चर भी बाद में आया, तो सबसे पहले हड़प्पा कल्चर, उस समय जो खुदाई वहाँ पे दिखाया गया है वो था हड़प्पा कल्चर के बारे में। एट्टीन नंबर क्वेश्चन देखिए, तो cotton for textile was first cultivated, तो कॉटन सबसे पहले कहाँ कल्टीवेट किया गया था? Option A Egypt, option B Mesopotamia, option C Central America या ऑप्शन डी इंडिया। तो एटीन का आंसर हो जाएगा इंडिया। तो सबसे पहले कॉटन कहाँ था? तो वो था इंडिया में, ठीक है। अभी हमने ऊपर कहीं क्वेश्चन देखा भी था, कहाँ पे मैंने देखा था क्वेश्चन, हाँ फोर्टीन नंबर क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन, ये रहा क्वेश्चन, और इसका जो आंसर हो जाएगा हो जाएगा, हाँ इसका आंसर जो था डी, डी था, ठीक है, कि कॉटन को लोग यूज़ कर रहे थे हाँ हड़प्पा में। यहाँ पे भी क्वेश्चन उसी टाइप का मिलता जुलता क्वेश्चन है यहाँ पे भी।
तो कॉटन फॉर टेक्सटाइल जो फर्स्ट कल्टिवेटेड कहाँ था, तो इंडिया में सबसे पहले कल्टीवेशन हुआ था। 19 नंबर क्वेश्चन देखिए, rock cut architecture in Harappa culture context have been found in. तो रॉक कट आर्किटेक्ट मिला है, कहाँ पर मिला है? तो option A Kalibangan, option B Dholavira, option C Kotdiji या ऑप्शन डी अमरी। तो 19 का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा धोलावीरा, ठीक है। कहाँ मिला था दोस्तों? तो ये था धोलावीरा। तो ये धोलावीरा कहाँ है? ये है गुजरात में। कहाँ है? तो गुजरात। कालीबंगन कहाँ है? तो राजस्थान, ठीक है। ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन देखिए, consider the following statement and select the correct answer from the code given below. तो इसमें से स्टेटमेंट में दिया है कौन सा करेक्ट है वो आपको चुनना है। तो ऑप्शन है Mohenjodaro, Harappa, Ropar and Kalibangan are important place of Indus valley civilization, ठीक है। तो बिल्कुल वन सही है। ऑप्शन टू देखिए, Harappa people develop plain city, plant city. Harappa people develop plain city with the network of street and drainage system. तो बिल्कुल जो रोड था ना ये लोग का, वो लोग रोड था ना नाइन्टी डिग्री पर डिवाइड था, एकदम शार्प टर्निंग होता था और नाली के ऊपर भी कवर रहता था और एंड में भी रहता था ताकि कुछ कचरा वचरा इसमें फंसे तो हम लोग निकाल लें आसानी से। तो सेकंड भी आंसर सही है। थर्ड क्वेश्चन देखिए, थर्ड ये ऑप्शन देख लीजिए, Harappa people did not know use of metal code. तो ये बिल्कुल गलत है। क्यों? क्योंकि भाई मेटलर्जी में आप वहाँ से जो है ना मेटलर्जी मिला है, ठीक है। तो ट्वेंटी का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए, ठीक है, वन टू ही आंसर हो जाएगा। थर्ड गलत है क्योंकि उनको जो है ना मेटलर्जी के बारे में नॉलेज था। ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन देखिए, which one of the following, which one of the following was not known to the Harappa. तो हड़प्पा में कौन सा मतलब नहीं जानते थे वो लोग, लोग किसके बारे में नहीं जानते थे। ऑप्शन है कंस्ट्रक्शन ऑफ वेल, तो बिल्कुल ये जानते थे, वेल के बारे में जानते थे, वेल मिला है। कंस्ट्रक्शन ऑफ पिलर, तो ये भी मिला है भाई, ठीक है। और कंस्ट्रक्शन ऑफ ड्रेन, तो बिल्कुल ड्रेन नाली नाली मिला है, वो भी बहुत अच्छे तरीके से मिला है। और option D construction of arch, तो आर्क मतलब आर्क और डोम से जो है ना बहुत बाद में आया था, ये मिडिवल पीरियड में आया था आर्क और डोम साइड, ठीक है। जो मस्जिद के ऊपर गुम्बज रहता है, ठीक है, तो वो सब बहुत लेटर मतलब मिडिवल टाइम में आया है। ट्वेंटी वन का जो आंसर हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा डी, ठीक है। करेक्ट आंसर एक ट्वेंटी वन का हो जाएगा डी। ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन देखिए, copper chariot of Harappa time was discover at. तो कॉपर चैरियट मतलब रथ मिला है कॉपर का, तो कहाँ डिस्कवर किया गया था? Option A Kuntal, option B Rakhigarhi, option C Daimabad या ऑप्शन डी बनवाली। तो ट्वेंटी टू का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी, ठीक है, दैमाबाद में मिला है।
क्या मिला है दायमाबाद में? तो कॉपर चैरियट मिला है। ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन देखिए, which one of the following site from where the famous bull seal of Indus valley civilization was found. तो सील जो है ना, कभी कभी स्क्वायर सील था, कहीं कहीं सिलेंड्रिकल सील था। तो सील एक ही तरफ से मत समझिएगा कि सिर्फ एक ही सील मिला है, कहीं स्क्वायर सील मिला है, कहीं रेक्टेंगुलर मिला है, कहीं सिलेंड्रिकल, ठीक है। सिलेंड्रिकल का मतलब देख रहे हैं ना, ऐसे ऐसे गोल रहता जो है सिलेंड्रिकल के फॉर्म में। तो ये पूछ रहा है ना बुल का सील कहाँ पे मिला है, तो ऑप्शन है Harappa, option B Chanhudaro, option C Lothal या ऑप्शन डी राजगीर। तो ट्वेंटी थर्ड का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कहाँ पे, वो मिला है हड़प्पा में। ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन देखिए, who discover the Indus valley civilization. तो इंडस वैली सिविलाइजेशन को किसने डिस्कवर किया है, तो option A sir Leonard Woolley, option B B S Agarwal, option C Dayaram Sahni, option D A L Basham. तो ट्वेंटी फोर का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा दयाराम सहनी, ठीक है। किसने किया था भाई दोस्तों, दयाराम सहनी ने। देखिए दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो ना तो लाइक सब्सक्राइब कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा, क्योंकि जो दोस्त आपका इसका तैयारी कर रहा हो ना उसको आप भेज सकते हैं, आपके लिए बहुत बेनिफिशियल रहेगा। क्योंकि लूसेंट और घटना चेक कर लीजिएगा सीरीज ना, तो इससे बाहर क्वेश्चन नहीं जाएगा, यही क्वेश्चन रिपीट करेगा हर एग्जाम में। क्योंकि जो यूपीएससी का क्वेश्चन पूछता है वो स्टेट पीसीएस में पूछता है, जो स्टेट पीसीएस का क्वेश्चन रहता है ना वो लोअर एग्जाम में पूछता है, एसएससी सीजीएल में। इसलिए मैंने सोचा कि डिसाइड क्योंकि दोनों को आपको कराऊंगा, घटना चक्र का भी सीरीज चल रहा है और इसका भी चल रहा है, लूसेंट का भी चल रहा है। अगर आपको पीडीएफ चाहिए ना तो आप टेलीग्राम से जाके जुड़ सकते हैं और वहाँ पे आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। ट्वेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन देखिए, which one of the following animal was not represented the seal and terracotta art of Harappa culture. तो किसके जो कौन सा एनिमल के दर्शाया नहीं गया है, जो हड़प्पा का जो सील है ना उसमें कौन सा एनिमल दर्शाया नहीं गया, तो option A cow, option B elephant, ठीक है, ऑप्शन सी राइनोसोर या ऑप्शन डी लायन। तो ट्वेंटी फाइव का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी लायन। तो लायन को जो है ना दर्शाया नहीं गया है सील पे, ठीक है। तो ट्वेंटी फाइव का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा D lion. Twenty six number question देखिए, ट्वेंटी सिक्स नंबर मैच करना है, ए से लिस्ट वन से लिस्ट टू में मैच करना है। तो आप देख लीजिए, लोथल, कालीबंगन, धोलावीरा और बनवाली। तो लोथल क्या था, तो लोथल एक डॉकयार्ड था, ठीक है, तो ए का टू हो जाएगा। फिर कालीबंगन, तो पाल कालीबंगन क्या था, तो कालीबंगन में जो है ना वहाँ पे एक जोता हुआ खेत मिला है, टू का ए हो जाएगा। देखिए इसमें कोई मिल रहा है क्या, तो ए का टू और बी का वन, तो बी और सी दोनों है। तो अब आगे देखते हैं, एक और कोई हमको मालूम चल जाएगा तो ये बन जाएगा। ऑप्शन सी देखिए, धोलावीरा, तो धोलावीरा में क्या मिला है? तो धोलावीरा में an inscription comprising ten large size sign of Harappa culture. तो सी का हो जाएगा फोर और बनवाली का हो जाएगा थ्री। देखिए इससे मिलता जुलता कौन है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी। तो ट्वेंटी सिक्स का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी। और ट्वेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन देखिए, in Mesopotamia record which one of the following term was use for Indus valley Harappa Harappans. तो इंडस वैली के लिए कौन सा टर्म यूज करते थे? तो ऑप्शन ए डिलुमन Dilmun, option B Meluhha, option C Magan या ऑप्शन डी पैलाका। तो ट्वेंटी सेवन का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा मेलुहा, ठीक है। इंडस वैली के लोग के लिए बेनुला बोलते हैं, ठीक है। ट्वेंटी एट नंबर क्वेश्चन देखिए, which one of the following Harappa site was specialize centre for making shell object. Which one of the following Harappa site was specialize centre for making shell object. तो सेल ऑब्जेक्ट के लिए कौन सा फेमस था? तो option A Lothal, option B Balakot, option C Amri या ऑप्शन डी कोट कोट डीजी, ठीक है। तो ट्वेंटी एट का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कौन सा फेमस था? तो वो था लोथल। लोथल जो था ना वो था सेल ऑब्जेक्ट बनने के लिए काफ़ी ज़्यादा फेमस था। और ट्वेंटी नाइन में क्वेश्चन आज का लास्ट क्वेश्चन है, तो east bound eastern boundary of Harappa culture is indicated by which of the following. तो option A Harappan, option B Alamgirpur, option C Rakhigarhi, option D Manda. तो ट्वेंटी नाइन का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा, बताइए, वो हो जाएगा आलमगीरपुर। आलमगीरपुर कहाँ है? तो यूपी में है। मांडा कहाँ है? राखीगढ़ी कहाँ है? तो राखीगढ़ी है, बताइए। और हड़प्पा कहाँ है? तो हड़प्पा तो आपको मालूम ही होगा, ये बहुत क्वेश्चन है, बहुत इजी क्वेश्चन है, ठीक है। पंजाब, पंजाब में, ठीक है। और राखीगढ़ी कहाँ है? तो ये हरियाणा में है, मैं बता ही देता हूँ आपको। हड़प्पा कहाँ है? तो पंजाब में है। राखीगढ़ी कहाँ है? तो हरियाणा में है। मांडा कहाँ है? ये है कश्मीर में। आपको पता होगा, मैं आपको थोड़ा सा एक चार्ट बनाता हूँ आपको। तो इंडस वैली सिविलाइजेशन है ना, वो ट्रायंगुलर फॉर्म में है। अगर पूछ जाएगा कि इंडस वैली सिविलाइजेशन क्या है तो ट्रायंगुलर फॉर्म में है। वही अगर इसमें जो है ना सबसे नॉर्थ पार्ट, सबसे साउथ पार्ट कौन है, तो सबसे नॉर्थ में क्या है? मांडा है। सबसे नॉर्थ में मांडा है, ठीक है। सबसे साउथ में कौन है? ये है डैमाबाद। सबसे ईस्ट में आलमगीरपुर।
आलमगीरपुर। और सबसे ईस्ट में देखिए सुतका गेंडोर, सबसे ईस्ट में कौन है? तो सुतका, सुतका गेंडोर, ये आप याद है। मांडा का है तो जम्मू कश्मीर में है। दैमाबाद कहाँ है? तो ये महाराष्ट्र में है। और आलमगीरपुर कहाँ है? तो ये है यूपी में। कहाँ है? और सुतका गेंडोर कहाँ है? तो बलूचिस्तान में है, ठीक है। तो आप याद रखिएगा, ये बहुत इम्पोर्टेंट ये भी है, क्योंकि बहुत ही ये इससे क्वेश्चन अगर छूट गया ना तो आपके लिए बहुत ही दुख की बात है, ठीक है। देखिए दोस्तों आज हम इतनी यहीं पर रखते हैं, नेक्स्ट क्लास में हम दूसरा चैप्टर करेंगे। ये फोर्थ नंबर क्वेश्चन, फोर्थ चैप्टर जो है ना आज फाइव करेंगे वैदिक कल्चर। और लगातार तो वीडियो बना ही रहे हैं, अगर आपका प्यार और सपोर्ट रहेगा इसी तरह तो और भी वीडियो आपके लिए बनाएंगे। तो वही आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दीजिएगा। आपको अगर पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर जाकर ले सकते हैं। अगर आपका कोई सजेशन हो तो वो बता दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा, मैं उस पर, या कोई टॉपिक आप पे टॉपिक आप जो चाहते हैं उस पर वीडियो चाहते हैं तो वो भी कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको उस टॉपिक को वीडियो बना दूंगा, ठीक है। तो बस इतना ही आज के लिए, थैंक यू। और जाके आप घटना चक्र भी सीरीज देख सकते हैं, साइंस का, history का, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वही क्वेश्चन आपको रिपीट करेगा हर, हर एग्जाम में, वही क्वेश्चन कभी क्वेश्चन को आंसर बना देगा, कभी आंसर को क्वेश्चन बना देगा, ठीक है। तो बस thank you, have a nice day, all the best for you.